गुड्स एंड सर्विस टैक्स यानी GST आज इसकी सारे देश में चर्चा है क्योंकि इससे संबंधित एक विधेयक संसद में पारित हो चुका है और कहा यह जा रहा है कि स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद से ये सबसे बड़ा टैक्स रिफॉर्म है और ये टैक्स रिफॉर्म की दिशा में मील का पत्थर साबित होगा। इसके बहुत ही सुखद दूरगामी परिणाम होंगे, देश की अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ेगी, जन सामान्य को भी इसमें लाभ होगा क्योंकि टैक्स का भार उस पर कम होगा। एक देश एक कर एक बाजार, बहुत सारे सवाल हम सभी के जहन में हैं और इन्हीं सवालों का जवाब जानने के लिए आज हमारे बीच में है डॉक्टर हसमुख अढ़िया, जो कि राजस्व सचिव हैं भारत सरकार में। तो आइए हम उनसे बात करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है आपका डॉक्टर अढ़िया आज के इस कार्यक्रम में। सबसे पहले तो ये बताइए कि GST क्या है और ये कैसे काम करेगा।
अभी तक जो देश में वस्तुओं के ऊपर, चीज़ों के ऊपर और जो सर्विसेज है, सेवाओं के ऊपर अलग अलग प्रकार के टैक्स लगे हुए थे। वो इतने ज़्यादा टैक्स हो गए हैं कि पता ही नहीं चल रहा है कि कौन सा टैक्स कहाँ पर लगा हुआ है। जैसे आज देश में स्टेट गवर्नमेंट में अगर देखें तो वैट है, वैल्यू एडेड टैक्स है। पुराने ज़माने में इसको सेल्स टैक्स कहते हैं, अब वैट गिना जाता है। उसके अलावा एंटरटेनमेंट टैक्स अलग है, लग्जरी टैक्स है और बहुत सारे भिन्न प्रकार के जैसे लोकल बॉडी टैक्स है, ऑक्ट्रॉय है, इस तरह के बहुत सारे अलग अलग टैक्स हैं। उसी तरह से केंद्र सरकार में भी हमारे यहाँ एक टैक्स है एक्साइज ड्यूटी, जो कि किसी माल जब प्रोड्यूस होता है और फैक्ट्री से बाहर निकलता है तब लगता है। उसके अलावा हमारे यहाँ है सर्विस टैक्स, जो कि सर्विसेज के ऊपर लगता है। फिर there is a countervailing duty, then there is an additional excise duty, there are different kinds of taxes on goods and services. तो ये सब टैक्सेस जो अलग अलग प्रकार से स्टेट और सेंट्रल लगाती है, उसको इकट्ठा करके एक ही टैक्स हर चीज और हर सेवा के ऊपर लगाने का ये प्रयत्न है GST के नाम पे। सो GST ये एक ऐसा सिंगल यूनिफॉर्म टैक्स है जो कि स्टेट और सेंटर एक साथ लगाएगी और जिसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे जो टैक्सेस है जो मैंने आपको नाम दिया, वो सब टैक्सेस इसके अंदर मर्ज हो जाएँगे। कुछ टैक्सेस इसके बाहर रहेंगे जो स्पेसिफिकली हमने बताया है, जैसे कि इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी इसमें नहीं मर्ज होगा। उसी तरह से जो स्टैम्प ड्यूटी जो कि रजिस्ट्रेशन ऑफ प्रॉपर्टी के ऊपर होता है वो इसमें नहीं शामिल होगा, लेकिन इसको छोड़ के बाकी सब टैक्सेस जो है इसमें मर्ज हो जाएँगे।
ये बताइए कि सीजीएसटी और एसजीएसटी और आईजीएसटी ये तीनों में क्या फर्क है और क्या एक आदमी को तीनों भरना पड़ेगा और इसके अलग-अलग एक्ट्स क्यों हैं?
सीजीएसटी नाम अलग है क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट को वो पैसा जाएगा, इसीलिए उसको सीजीएसटी बोलते हैं। Central GST is called CGST. दूसरा है एसजीएसटी, उसका मतलब है स्टेट GST.
टैक्स एक ही है, GST आपको एक ही भरना पड़ेगा, लेकिन वो एक टैक्स जैसे कोई भी बिल आपका होता है, जैसे आप गए और आपने जूते खरीदे, तो जूते खरीदने के ऊपर जो भी मान लो उसके ऊपर 12 परसेंट GST लग रहा है, तो आपको तो 12 परसेंट ही भरना है, लेकिन उसका एक पोर्शन एसजीएसटी में जाएगा, एक पोर्शन सीजीएसटी में जाएगा। तो six percent can go to central government, six percent get to state can go to state government. और आपने तो एक GST पे किया 12 परसेंट का, लेकिन उसका विभाजन करने के लिए नाम अलग दिए हुए S G S T and C G S T, customer को उससे कोई लेना देना नहीं है। वो बिल की मामला है, बिल में लिखा हुआ आएगा कि टोटल टैक्स 12 परसेंट, सी जी एस टी छः परसेंट, एस जी एस टी छः परसेंट और बारह परसेंट आपका बिल बन जाएगा। जो आईजीएसटी है वो इंटर स्टेट GST है। जब कोई गुड्स की मूवमेंट एक स्टेट से दूसरे स्टेट में होगी तब जाके आपको एसजीएसटी सीजीएसटी नहीं भरना है, बट ये दोनों का कॉम्बिनेशन जितना है उतना आपको आईजीएसटी भरना है। तो जैसे एक स्टेट में से माल दूसरे स्टेट में गया तो वो आईजीएसटी भर के ही जा सकता है माल वो, and that IGST will be equivalent to CGST plus SGST. वो दोनों मिलके जो टैक्स बनेगा उतना ही आईजीएसटी होगा। वो नाम के वास्ते उसको अलग कहते हैं, वो अलग इसलिए कहते हैं आईजीएसटी उसको कि वो फाइनल टैक्स नहीं है। आईजीएसटी एक इंट्रीम टैक्स है। आईजीएसटी का उपयोग जो आगे वाला व्यापारी है, जैसे एक व्यापारी ने गुजरात से माल महाराष्ट्र में भेजा, तो महाराष्ट्र में जो माल गया वो दूसरे व्यापारी ने खरीदा, तो उसके ऊपर उसने आईजीएसटी भर के गुजरात में आईजीएसटी भर के फिर वो महाराष्ट्र को भेजा। अब महाराष्ट्र में अगर वो माल बेचा जाएगा तो उसके ऊपर वो व्यापारी को एसजीएसटी एंड सीजीएसटी दोनों भरना पड़ेगा। तो वो भरने के लिए जो आईजीएसटी उसने पे किया है गुजरात में, उसकी जो क्रेडिट मिलेगी वो उसको मिल जाएगी। उसकी जो भी टैक्स की लायबिलिटी महाराष्ट्र में होगी उसमें से जो टैक्स वो भर चुके हैं आईजीएसटी के रूप में वो उसमें से सेट ऑफ मिल जाएगा। Which means कि आईजीएसटी फाइनल टैक्स नहीं है, आईजीएसटी सिर्फ बीच का टैक्स है जो कि अल्टीमेटली कंज्यूमर के ऊपर नहीं जाएगा, वो बीच की अरेंजमेंट है। फाइनली कंज्यूमर के ऊपर जब बिल बनेगा तो उसमें आईजीएसटी का नाम आएगा ही नहीं, उसमें तो वही लगेगा सीजीएसटी सिक्स परसेंट या एसजीएसटी सिक्स परसेंट या CGST nine percent, SGST nine percent, अठारह परसेंट या जो भी रेट डिसाइड करे सरकार। तो उस तरह से वो सीजीएसटी एसजीएसटी का डिवीजन है और आईजीएसटी तो इंट्रीम टैक्स है।
तो GST के अंतर्गत वस्तुओं और सेवाओं के जो क्रेडिट है उसका क्रॉस यूटिलाइजेशन हो सकता है क्या?
यस, वही उसका फायदा है। जो GST का मेन फायदा ये आज क्रॉस यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा है। आज की जो टैक्स सिस्टम है, जैसे किसी एक माल का उत्पादन हुआ, उसके ऊपर हमने एक्साइज ड्यूटी लगा दी, अब वो एक्साइज ड्यूटी भरने के बावजूद वो माल जब किसी स्टेट में जाके बेचा जाएगा तो उस स्टेट का वीएटी लगता है, वेट लगता है, और वो वेट जब भरने जाएँगे तब एक्साइज ड्यूटी की क्रेडिट नहीं मिल रही है उसको, वो इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिल रही है एक्साइज ड्यूटी, क्योंकि एक्साइज ड्यूटी सेंट्रल गवर्नमेंट का स्टेट टैक्स है और वेट जो है वो स्टेट गवर्नमेंट का है। सो दोनों का जो क्रॉस यूटिलाइजेशन नहीं हो रहा है, उसी प्रॉब्लम को दूर करने के लिए GST नाम का एक सिंगल टैक्स बनाया जा रहा है कि अगर किसी एक ही माल के ऊपर आपने पहले वाले स्टेज में कोई भी टैक्स भरा है GST, तो उसके बाद दोबारा उसका जब रीसेल होगा तो उसके ऊपर उसकी इनपुट टैक्स क्रेडिट आपको मिलेगी और आपकी टोटल लायबिलिटी में घटावा होगा।
बहुत बड़ी बड़ी बातें हम लोग कर रहे हैं, लेकिन मान लीजिए कि मैं एक छोटे कारोबारी हूँ, मेरा एक ब्यूटी पार्लर है और मैं एक लाख रुपए महीना कमाती हूँ, या कोई मिस्त्री है, तो क्या उसे भी इन सब झंझट में पड़ना होगा, उसे भी ये सब टैक्स देना होगा? उसके बारे में आप कुछ बताइए, क्योंकि बहुत सारी बातें इस तरह की उठ रही हैं।
देखिए, ऐसा है कि GST की लायबिलिटी ट्रेडर के ऊपर आती है, जो फाइनल रिटेल में जो माल बेचता है या जो डिपार्टमेंटल स्टोर में लोग माल बेचते हैं, जो फाइनल कंजम्पशन स्टेज पे आएगा और उससे पहले वाले लोगों ने जो भरा है उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा। तो लेकिन इसमें जो छोटे कारोबारी वाले लोग हैं उनके लिए एक एग्जम्पशन लिमिट है। वो एग्जम्पशन लिमिट शायद 25 लाख तक फिक्स होगी। अभी स्टेट और सेंटर के बीच में इसके बारे में एक गहन चर्चा चल रही है कि कितना रखना चाहिए। तो मोर और लेस एक अंडरस्टैंडिंग हो गई है कि या 20 या 25 लाख तक की लिमिट होगी। तो इसका मतलब ये है कि अगर आप कोई छोटे व्यवसायी है और आपका सालाना एक साल का टर्नओवर, टर्नओवर मीन्स टोटल आपकी जो इनकम है उस सर्विस में से या उस मैन्युफैक्चरिंग में से या उस व्यापार से, अगर टोटल टर्नओवर आपका 25 लाख से नीचे का है तो फिर आपको ये GST भरना नहीं होगा। ऐसा एक एग्जम्पशन लिमिट उसमें डाला जाएगा।
इसमें बहुत डुअल कंट्रोल की बात हो रही है, तो ये बताइए कि स्टेट के लिए अलग जवाबदेही होगी और केंद्र के लिए अलग जवाबदेही होगी?
देखिए, ऐसा है कि लोग ये समझ रहे हैं कि GST में दो अथॉरिटी टैक्स करेगी, CGST central government, SGST state government. ऐसा नहीं है। जो व्यापारी है उसके लिए तो एक ही रजिस्ट्रेशन है, एक ही रिटर्न फाइल करना है और उसकी जो भी आगे की कार्रवाई होगी वो भी एक ही अथॉरिटी करेगी। तो ये बात नहीं है कि दो अलग अलग अथॉरिटी है, दो अलग अलग एक्ट है, क्योंकि सीजीएसटी का एक्ट पार्लियामेंट पास करेगी, वैसा ही कॉपी डिट्टो वो एक्ट स्टेट असेंबली भी पास करेगी। तो जो पावर टू टैक्स वो दो अलग अलग एक्ट में से हमको मिले हैं, लेकिन उसकी जो पूरी प्रोसीजर है वो यूनिफॉर्म है।
एक व्यापारी दोनों अथॉरिटी में अलग अलग रजिस्ट्रेशन नहीं करवाना है, उसको एक ही रजिस्ट्रेशन करवाना है एक स्टेज पे। उसके बाद रिटर्न भी सिंगल फ़ाइल करना है और रिटर्न फ़ाइल करने के बाद वो कंप्यूटर will decide कि सीजीएसटी का पोर्शन क्या है, एसजीएसटी का क्या है। उस तरह से सेंट्रल गवर्नमेंट को एक हिस्सा चला जाएगा जो पैसा उसने भरा, और एक स्टेट गवर्नमेंट को चला जाएगा। तो व्यापारी के लिए ये कोई उलझन नहीं। फिर उसके बाद रिटर्न उसने फ़ाइल किया। रिटर्न फ़ाइल करने के बाद लोग ये समझते हैं कि फिर कल जाके राज्य के कॉमर्शियल टैक्स डिपार्टमेंट से भी नोटिस आ जाएगी और केंद्र के सर्विस टैक्स और एक्साइज डिपार्टमेंट वालों से भी आ जाएगी। ऐसा नहीं है। एक ही कोई अथॉरिटी को ये पावर दिया जाएगा कि एक व्यापारी के साथ वही एक अथॉरिटी उनके साथ डील करेगी। तो अगर आपको कोई नोटिस दी जाती है, अगर आपने रिटर्न में कोई गड़बड़ किया है, तो वो नोटिस देने का अधिकार या तो स्टेट गवर्नमेंट को दिया जाएगा या सेंट्रल को, दोनों को एक साथ ये अधिकार नहीं मिलेगा। सो आपके लिए तो सिंगल अथॉरिटी ही होगी। एज ए व्यवसायी के लिए, एक व्यापारी के लिए तो सिर्फ एक अथॉरिटी के साथ डील करने का होगा।
आपने अभी रिटर्न की बात किया तो सबसे पहले तो ये बताइए कि रजिस्ट्रेशन किसी व्यापारी को करना है वो कैसे करेगा, भुगतान करना है तो कैसे करेगा और रिटर्न फ़ाइल करना है तो इसकी थोड़ी सी प्रोसीजर आप समझाइए ज़रा।
अभी देश में जिन लोगों ने वैट में रजिस्ट्रेशन ऑलरेडी ले लिया हुआ है और जिन्होंने सर्विस टैक्स का रजिस्ट्रेशन लिया हुआ है, एक्साइज का रजिस्ट्रेशन लिया हुआ है, उनको कोई नया रजिस्ट्रेशन लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उनका जो डेटा है वो हमारे पास है ऑलरेडी, तो हम उनको ऑटोमेटिकली GST में माइग्रेट कर देंगे। वेट का जिस जिस स्टेट में रजिस्ट्रेशन उनका हुआ है वो सब, जैसे किसी एक स्टेट में लोगों ने अपना वेट रजिस्ट्रेशन लिया है तो उनको फिर से दोबारा रजिस्ट्रेशन की प्रोसीजर नहीं करनी है because GST आ रहा है। उनका पूरा डेटा हमारे पास आ जाएगा कंप्यूटर में, GST में। वो डेटा जब माइग्रेट हो जाएगा तो उसके बाद एक शायद उनको ईमेल जाएगी या तो उनको एक पत्र जाएगा कि कुछ कुछ उनके जो डेटा है वो मिसिंग है उसमें, क्योंकि हर स्टेट में अलग अलग इंफॉर्मेशन अवेलेबल है। अब हमको तो यूनिफॉर्म डेटाबेस बनाना है, तो ये संभव है कि एक पत्र उनको पहुंचेगा या ईमेल पहुंचेगी कि भाई आपको इतनी एडिशनल इन्फॉर्मेशन हमको देनी होगी आपका रजिस्ट्रेशन चालू रखने के लिए। उसके लिए एक अवधि दी जाएगी, एक समय दिया जाएगा और वो बेसिक इन्फॉर्मेशन दो तीन चीज़ें जो है वो उनसे मांग ली जाएगी और वो जब पत्र आए तो वो ऑनलाइन वो इन्फॉर्मेशन दे पाएँगे। उसके लिए उनको कोई ऑफिस में जाने की ज़रूरत नहीं है। पूरी रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया ऑनलाइन है। जो पुराने हैं उनका ऑनलाइन डेटा ऑटोमेटिक आ जाएगा और उनको एक नंबर दिया जाएगा, पासवर्ड दिया जाएगा। वो नंबर और पासवर्ड से वो अपना वेबसाइट का अपना अकाउंट खोलेंगे, अपनी सब डिटेल देख पाएँगे। उसमें एड्रेस चेंज करना है, उसमें व्यापार का प्रकार चेंज करना है, पार्टनर्स का नाम चेंज करना है, तो वो सब चीज़ ऑनलाइन कर सकते हैं, अपने आप चेंज कर सकते हैं अपने लॉगिन और पासवर्ड डाल के।
वो करने के बाद उनका डेटा ठीक हो जाएगा। और जो नए वाले हैं, जो कि बिल्कुल नए तरीके से अपना बिजनेस शुरू पहली बार कर रहा है, जो अभी तक वेट में रजिस्टर्ड नहीं है, सर्विस टैक्स में भी नहीं है, एक्साइज में भी नहीं है, तो उन लोगों को अलग से रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करना पड़ेगा। सिंपल रजिस्ट्रेशन है। वो रजिस्ट्रेशन ऑनलाइन करने के बाद तीन दिन में अगर उनको कोई ऑब्जेक्शन नहीं आता है डिपार्टमेंट की तरफ से, तो ऑटोमेटिक मान लिया जाएगा कि उनका रजिस्ट्रेशन हो चुका है और उनको एक नंबर मिल जाएगा तीन दिन में। इस तरह का एक सिंपल रजिस्ट्रेशन प्रोसीजर है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपका जो पूरे महीने का जो कारोबार है, मान लो अप्रैल महीना शुरू हुआ, तो अप्रैल महीने में आपने जितने ट्रांजैक्शन किए हैं उसके ऊपर आपने जो टैक्स कलेक्ट किया लोगों से, वो टैक्स कलेक्ट करने के बाद आपको उस महीना पूरा होने के बाद नेक्स्ट मंथ में एक तारीख निश्चित होगी, शायद 20 तारीख या ऐसा कुछ, तो 20 तारीख तक में आपको वो पैसा सरकारी ट्रेजरी में जमा करा देना है। और साथ-साथ आपको एक रिटर्न जो कि आपने किस किस को माल सप्लाई किया, वो रिटर्न आपको भरना पड़ेगा 10 तारीख तक महीने की, और वो सब रिटर्न फाइल करना है आपको ऑनलाइन करना है। लेकिन मैंने जैसे पहले समझाया कि छोटे कारोबारी तो इसमें से आउट ही है, इसलिए छोटे लोगों को चिंता करने की जरूरत नहीं है। 25 लाख से ऊपर वाले अगर कारोबारी होंगे तो उनको ये कंप्यूटर में करना भी बहुत आसान है। उसके लिए अलग-अलग प्रोग्राम भी अकाउंटिंग के मिल रहे हैं, बाहर सॉफ्टवेयर मिल रहे हैं, जो कि वो उसमें रिकॉर्ड रखेगा अपने ट्रांजैक्शन की, और वो सब ट्रांजैक्शन ऑटोमेटिकली एक दिन में स्विच दबाने से कंप्यूटर में अपलोड हो जाएंगे सब ट्रांजैक्शन। तो इस तरह से रिटर्न बनना है सप्लाईज का, कि आपने किस किस को सप्लाई किया उसका करना है। जो दूसरे लोगों ने सप्लाई के ट्रांजैक्शन इनपुट किया है उसके आधार पे आपका अपना परचेस के ट्रांजैक्शन ऑटोमेटिक आपके अकाउंट में आ जाएगा, और फिर वो आपको अलग से करने की जरूरत नहीं पड़ेगी 15 तारीख तक। फिर ये सप्लाई एंड परचेस दोनों के आधार पे आपका एक रिटर्न बन जाएगा, वो भी ऑटोमेटिक हो जाएगा 20 तारीख तक। तो 20 तारीख तक कंप्यूटर में ही आपका रिटर्न तैयार हो जाएगा। और उसमें अगर आप देख सकते हैं कि मेरे रिटर्न में कोई चीज़ छूट तो नहीं गई ना, छूट गई है कोई परचेज या सेल का ट्रांजैक्शन, तो 20 तारीख तक आप उसको ठीक कर सकते हैं, उसके बाद उसको आप आगे बढ़ा सकते हैं। सो इस तरह का इलेक्ट्रॉनिक IT based system है जिसमें हर ट्रांजैक्शन की जानकारी आएगी कंप्यूटर में और ट्रांजैक्शन मैच भी हो जाएंगे। सो सही सही मात्रा में लोगों ने टैक्स भरा है कि नहीं वो हम पकड़ पाएंगे।
तो IT की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है इसमें।
इसमें IT का बहुत महत्व है, लेकिन IT इतना सिंपल बना दिया हमने कि किसी छोटे से छोटे व्यापारी को भी इसमें कोई तकलीफ नहीं होगी। एकदम सरल प्रकार का सॉफ्टवेयर है, उसको फाइल करने की विधि भी इतनी है कि अगर कोई घर में कोई एक यंग लड़का जो 10वीं पास है वो भी अगर उसको सीख ले तो वो अपने आप रिटर्न फाइल कर सकता है।
ये बताइए कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की बात हो रही है कि आप भारत के किसी भी कोने में हो, आपके लिए बिजनेस करना कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है, तो इस पर कुछ कहना चाहेंगे?
देखिए, ये GST जो है ना, उससे काफ़ी सुविधा बिजनेस को हो जाएगी, क्योंकि अभी जैसे एक स्टेट से दूसरे टैक्स में जब माल जा रहा है तो उसके ऊपर एक सेंट्रल सेल्स टैक्स भी लगता है।
हम्म।
और वो सेंट्रल सेल्स टैक्स जो है उसके ऊपर फिर आपको इनपुट टैक्स क्रेडिट नहीं मिल रही है नेक्स्ट स्टेट में, तो ये सीएसटी हट जाएगा। सीएसटी हट जाएगा तो बॉर्डर के ऊपर जो चेकिंग करने का एक मूव था कि हर स्टेट चाहता है कि भाई हमारा स्टेट का माल जब बाहर जा रहा है तो अगर उसने सिर्फ सीएसटी दो परसेंट भरा है तो वो माल एक्चुअली एक्सपोर्ट होना चाहिए, तो बॉर्डर पे चेक होगा, ट्रक को खड़ी करेंगे, पूछेंगे कि भाई आपने सीएसटी भरा है तो आपका माल गया कि नहीं गया, उसका हिसाब किताब पूछेंगे, सब कागज़ पूछेंगे, तो ये सब खत्म हो जाएगा। जहाँ जहाँ ऑक्ट्रॉय है वो ऑक्ट्रॉय भी एबोलिश हो जाएगी, सो उसके लिए भी गाड़ी को रोकने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो ट्रक का जो मूवमेंट है वो एकदम आसान हो जाएगा। जो दोनों स्टेट के बॉर्डर के बीच में या किसी सिटी के अंदर एंटर करने के टाइम जो चेक पोस्ट थे, वो चेक पोस्ट पे जो घंटों भर ट्रक खड़ी रहती थी वो सब कम हो जाएगी और उसके कारण जो मूवमेंट ऑफ गुड्स एकदम आसान हो जाएँगे। फिर दूसरा ये है कि क्योंकि पूरे देश में टैक्स रेट एक हो जाएगा तो फिर आपको कोई वो सोचने की ज़रूरत नहीं है कि भाई मैं एक स्टेट में फैक्ट्री डालूं कि दूसरे स्टेट में डालूं। आपको जहाँ मर्जी फैक्ट्री डालिए और जहाँ मर्जी माल बेचिए, हर जगह टैक्स का रेट एक है। सो जहाँ आपकी फैक्ट्री है उस स्टेट का रेट आपको देखने की ज़रूरत नहीं है और जहाँ आप माल बेचना चाहते हैं उस स्टेट का भी रेट की देखने की ज़रूरत नहीं है। तो उस हिसाब से बिजनेसमैन के लिए एक आसान हो जाएगा ये डिसीजन लेना कि कहाँ हम बिजनेस करें, पूरा देश एक बन जाएगा इसमें।
राज्य की बात हो रही है, कहीं ना कहीं राज्यों को ये कहीं संशय ना हो कि उनके हित मारे जा रहे हैं या उनकी इनकम मारी जा रही है, तो उन्हें कैसे कंपनसेट करेंगे हम?
देखिए, उसके लिए हमने राज्यों को पूरी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट में ही हमने उनको एक गारंटी दी है कि किसी भी राज्य को अगर पाँच साल तक नुकसान होगा जो अभी कमा रहे उसमें, तो उसमें हम उसको कॉम्पनसेट कर देंगे सेंट्रल गवर्नमेंट। तो इसलिए राज्य को कोई चिंता नहीं होनी चाहिए, चिंता होनी चाहिए तो सेंट्रल गवर्नमेंट को होनी चाहिए कि ये GST लागू करने के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट के पास इतने रिसोर्सेज आएँगे जो कि हमारा अभी का बजट की पूर्ति कर दे, उसके अलावा हमारे पास इतने पैसे बचे कि हम स्टेट को भी कॉम्पनसेट कर सके। सो जो चिंता होनी चाहिए इस मामले में वो सेंट्रल गवर्नमेंट को होनी चाहिए, स्टेट को तो बिल्कुल निश्चिंत होकर इसमें आगे बढ़ना है।
इसमें अलग-अलग लोगों को किस तरह से फायदे होंगे? आपने कारोबारियों की बात की, राज्य को क्या फायदा होगा, केंद्र को क्या होगा, और सबसे बड़ी बात उपभोक्ता को क्या फायदा होगा? करों की कमी की बात हम सुन रहे हैं, तो इसके बारे में कुछ रोशनी डालेंगे?
देखिए, मैंने जैसे बताया कि व्यापारियों को क्या फ़ायदा होगा कि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस हो जाएगा, सरकार को ये फ़ायदा होगा कि जो टैक्स का इवेजन आज हो रहा है उसमें रोक लगेगी, तो ये उम्मीद की जा रही है कि इसमें कंप्लायंस बढ़िया होगा, इसलिए राज्यों की और केंद्र की आमदनी बढ़ेगी, सिर्फ टैक्स की चोरी को कम करने से, टैक्स को रेट बढ़ाने से नहीं। और कंज्यूमर को ये फ़ायदा होगा कि जैसे आज है अलग अलग प्रकार के टैक्स है और कुल मिला के तो एक चीज़ के ऊपर थर्टी थर्टी टू परसेंट तक चला जाता है टैक्स, आज की तारीख में। तो जैसे अलग अलग टैक्स है, वैट है, एक्साइज ड्यूटी है, सर्विस टैक्स है, लग्जरी टैक्स, एंटरटेनमेंट टैक्स, ये सब मिला के टोटल जो इंसिडेंस ऑफ टैक्स है एक आइटम के ऊपर वो तीस परसेंट तक भी है कुछ कुछ कॉमोडिटी में। तो जब GST आएगा तो ये अलग अलग टैक्स खत्म हो जाएँगे और ऑन the whole हम ये उम्मीद करते हैं कि ज़्यादातर आइटम के ऊपर टैक्स का जो बर्डन है वो कम होगा।
टैक्स कलेक्शन और टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन में दक्षता आएगी, ऐसी बात सुनने में आ रही है। तो भारत सरकार इसे कैसे एडमिनिस्टर करेगी?
एक तो ये पूरा सिस्टम है आदमियों के ऊपर निर्भर करने के बदले में टेक्नोलॉजी के ऊपर डिपेंड करेगा, सो उससे डेफिनेटली सिस्टम में एक एफिशिएंसी आएगी। दूसरा कि एडमिनिस्ट्रेशन में जो ऑफिसर्स इन्वॉल्व है उनकी भी अच्छी तरह से ट्रेनिंग की जा रही है ताकि ऐसा नहीं हो कि भाई लोगों को कोई गलत प्रकार की हैरेसमेंट हो। इसके सब नियम कानून सब अलग होंगे, तो हम स्टाफ की भी ट्रेनिंग कर रहे हैं और लोगों को समझाने के भी मॉड्यूल हमने बनाए हैं कि लोगों को प्रशासित करने के लिए भी कुछ ट्रेनिंग मॉड्यूल हम बनाएँगे, यूट्यूब में डालेंगे, सोशल मीडिया में डालेंगे, छोटे-छोटे क्लिप्स डालेंगे और जहाँ-जहाँ संभव होगा हमारे ऑफिसर्स हर सिटी में टाउन हॉल में मीटिंग करेंगे, व्यापारियों को समझाएँगे। इसके लिए भी हमने एक व्यापक अभियान का भी एक प्रबंध इसमें किया है जो कि दिसंबर के बाद बहुत जोर-जोर से शुरू होगा, लोगों को समझाने का जो प्रबंध है। तो दिसंबर से लेके मार्च तक में हम पूरी जगह फैल जाएँगे और लोगों को समझाएँगे कि ये GST क्या है, आपको कैसे कंप्लाई करना है।
आयात जो राज्य से राज्य में होगा उसमें किस तरह से कर लगाया जाएगा?
अभी जब कोई माल विदेश से आता है देश के अंदर तो उसके ऊपर कस्टम ड्यूटी तो जैसे लग रहा था वैसे ही लगेगा। कस्टम ड्यूटी GST में शामिल नहीं हो रहा है, कस्टम ड्यूटी अलग है। बट कस्टम ड्यूटी के अलावा वहाँ हम लोग एक छोटा सा पोर्शन लगा रहे थे सीवीडी, जो एक्साइज ड्यूटी के बदले में लगाते हैं। जैसे मैं जूते अगर बाहर से लाता हूँ, इंपोर्ट करता हूँ, और जूते के ऊपर अगर देश में एक्साइज ड्यूटी बारह परसेंट है तो जो विदेश से माल आता है उसके ऊपर काउंटर वेलिंग ड्यूटी बारह परसेंट की लगेगी, which is to compensate for the excise duty. और स्टेट के जो टैक्स है वो अलग है यहाँ, लेकिन वो इंपोर्ट के ऊपर नहीं लग रहे थे अभी तक। कुछ केस में हम एक एसएडी के नाम पे, स्पेशल एडिशनल ड्यूटी के नाम पे स्टेट टैक्सेस के बदले में चार परसेंट ले रहे थे कुछ केस में, लेकिन पूरी तरह से स्टेट का वेट जो है वो इंपोर्ट के ऊपर नहीं लग रहा था। अब जब कोई माल आयात होगा तो उसके ऊपर आईजीएसटी लग जाएगा, जो भी आईजीएसटी का रेट होगा उस आइटम का। सो आईजीएसटी का रेट भी आइटम वाइज अलग अलग होगा, कोई आइटम पे 18 परसेंट होगा, कोई पे 12 परसेंट हो सकता है, कोई पे 24 परसेंट, या जो भी उसका रेट है, जो रेट डिसाइड होगा वो GST काउंसिल जो डिसाइड करेगी, तो वो रेट के हिसाब से आईजीएसटी लग जाएगा। और वो आईजीएसटी लगने के बाद, वो इंपोर्ट होने के बाद, वो जब भी देश में बेचा जाएगा तो उसके ऊपर जो सीजीएसटी और एसजीएसटी की लायबिलिटी आएगी, उसमें से जो विदेश से माल आया तब आईजीएसटी जो लिया, उसका इनपुट टैक्स क्रेडिट मिल जाएगा। तो एक तरह से एक सिंगल चेन बन जाएगी और उसमें डबल टैक्सेशन नहीं होगा इंपोर्ट के ऊपर। सो उस तरह से इसमें एक सुविधा हो जाएगी।
आगे का क्या रोड मैप है? क्योंकि एक बहुत आशाओं के साथ, उम्मीदों के साथ हम इसकी ओर देख रहे हैं। ये तो सही बात है कि कहा जा रहा है कि भारतीय अर्थव्यवस्था तेजी से आगे बढ़ेगी, लेकिन अगर रोड मैप के बारे में कहें तो आप क्या कहना चाहेंगे?
हम जानते हैं कि कौन-कौन से एरिया में हमको काम करना होगा, उसका एक पूरा एक्शन प्लान बना हुआ है और वो एक्शन प्लान के हिसाब से सब कुछ अभी तक तो ठीक ही चल रहा है। हमने अपने एक्शन प्लान में 30 दिन का टाइम रखा था स्टेट को रेटिफाई करने के लिए कि भाई लोकसभा ने 8 अगस्त को पास किया तो 8 सितंबर तक हमको कम से कम 16 स्टेट का मिल जाना चाहिए रेटिफिकेशन, और उसमें ऑलरेडी 15 स्टेट का आ गया है, एक और स्टेट का सेकंड सितंबर को हो जाएगा। तो उसमें हम लोग 5 दिन जल्दी चल रहे हैं, 6 दिन जल्दी चल रहे हैं। सो अभी तक तो टाइम टेबल ठीक चल रहा है। हमको GST काउंसिल की रचना करना है, उसके लिए एक हफ्ता रखा है, वो हो जाएगा। उसके बाद GST काउंसिल में जो डिस्कशन करना है उसके लिए हमने 2 महीना रखा है। वो 2 महीने का टाइम भी we hope की डिस्कशन में राज्यों के साथ अच्छे से हमारे सब मसले निपट जाए 2 महीने में। थोड़ा सा ओवर टाइम काम करना पड़ेगा स्टेट और सेंटर को मिलके, लेकिन 2 महीने में अगर सब मसले निपट गए तो उसके बाद हम लोग फिर पार्लियामेंट में अपना बिल पास करेंगे, सीजीएसटी का, एसजीएसटी का स्टेट गवर्नमेंट पास करेगी और फिर आईजीएसटी का एक्ट भी सेंट्रल गवर्नमेंट पास करेगी। और ये तीनों एक्ट पास करने के बाद वी आर रेडी. उसके बाद आईटी सिस्टम साइमल्टेनियसली चल रही है, ट्रेनिंग ऑफ ऑफिसर्स का काम साइमल्टेनियसली चल रहा है, करीब 60,000 ऑफिसर्स को ट्रेन करने का काम चल रहा है। और वो सब साइमल्टेनियसली करने के बाद by February we hope to be ready completely. साथ साथ बिजनेसमैन को भी हम अपील कर रहे हैं कि भाई आप भी अपना तैयारी कीजिए, उनका जो ईआरपी सिस्टम है, IT system है, उसको GST के लिए तैयार करिए। इस तरह का हम व्यापारियों को भी विनंती अब से कर रहे हैं, जो बड़े-बड़े उद्योग गुरु है उनको। और we hope कि वो लोग भी अपनी टाइम टेबल बना के ये GST के लिए मार्च एंड तक तैयार हो जाए। तो हमारी तो ये उम्मीद है कि देश में इतना बड़ा सुधार कि जिस, जिसके लिए देश ने 10 साल तक राह देखा है, अब उसमें और कोई विलंब नहीं हो। तो केंद्र सरकार की तरफ से हमारी पूरी तैयारी है, हम कमिटेड है इस मामले में कि भाई जितना जल्दी हो सके GST को लगाना है।
एक जो आखिरी सवाल एक लेमैन की हैसियत से मेरे दिमाग में आ रहा है कि जन जागरूकता कैसे फैलाएँगे? मान लीजिए किसी को कोई इस बारे में कोई शक है या उसके कंफ्यूजन है, तो ये सब चीज़ें आप जन जागरूकता कैसे फैलाएँगे, लोगों तक कैसे पहुंचेंगे कि हम ये हैं, हम ये कर रहे हैं और आपको ऐसा नहीं करना है, कोई कंफ्यूजन की ज़रूरत नहीं है?
देखिए, इसके लिए हम IT के मॉड्यूल्स बनाएँगे, छोटे-छोटे मॉड्यूल, जिसमें क्वेश्चन आंसर के रूप में ये सब क्वेश्चन के जवाब होंगे। सो अगर कोई भी आदमी इंटरनेट सर्च करेगा तो भी उस पर मिल जाएगा। उसके अलावा IT में मान लो वो नहीं पहुँच पाता है तो हर जगह पे हम लोग मीटिंग करेंगे, छोटी-छोटी मीटिंग भी छोटे-छोटे शहरों में।
फिर न्यूज़पेपर एडवर्टाइजमेंट के द्वारा भी हम इसका प्रचार करेंगे। और उसके अलावा हम एक कॉल सेंटर बनाएँगे स्टेट लेवल पे और सेंट्रल लेवल पे भी। तो हर स्टेट में एक बहुत बड़ा कॉल सेंटर होगा जिसमें 24 फोर बाई सेवन किसी को भी कोई क्वेश्चन है GST के ऊपर तो कॉल सेंटर में फ़ोन करके पूछ पाएँगे। इस तरह का एक कॉल सेंटर बनाने का भी प्रावधान हम कर रहे हैं। और जीएसटीएन की जो हमारी IT system है उसका एक अलग कॉल सेंटर बनेगा कि किसी को अगर मान लो रिटर्न फाइल करने में दिक्कत आ रही है, किसी को समझ में नहीं आ रही है कि कौन सा बटन दबाए, तो उसके लिए भी फ़ोन करके वो कॉल सेंटर में पूछ के उसको पॉपअप कर सकते हैं।
तो अपनी बात को इसी बात से समाप्त करूँ मैं, ये कहते हुए कि मेरा देश बदल रहा है, आगे बढ़ रहा है, GST जो है वो उसी को चरितार्थ कर रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद डॉक्टर हसमुख अढ़िया जी।
Thank you Manisha ji.
अभी हम बातचीत कर रहे थे डॉक्टर हसमुख अढ़िया से, जो कि राजस्व सचिव हैं भारत सरकार में। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।